नमस्कार, स्वागत है आपका ABPLIVE में। किस्सा सियासत का में आज खास चर्चा करने वाले हैं विधानसभा इगलास की। बात सन उन्नीस सौ नवासी की है, जब जनता दल से चौधरी राजेंद्र सिंह मैदान में थे। उन्नीस सौ नवासी के दौरान चौधरी बिजेंद्र सिंह कांग्रेस से मैदान में उतारे गए थे। चौधरी राजेंद्र सिंह और मुलायम सिंह यादव का अच्छा गठजोड़ चल रहा था। दोनों के द्वारा मुख्यमंत्री पद की दावेदारी पेश की गई थी, लेकिन मुख्यमंत्री की दावेदारी पद में सबसे ज़्यादा चौधरी राजेंद्र सिंह का नाम चर्चाओं में चल रहा था। लेकिन उसी दौरान उन्नीस सौ नवासी में उनके द्वारा विधायकी का ताज पहनने के लिए विधानसभा इगलास से जब ताल ठोकी तो उनके आगे चौधरी बिजेंद्र सिंह को कांग्रेस से लड़ाया गया। कांग्रेस से लड़ाने के बाद चौंसठ वोटों से चौधरी बिजेंद्र सिंह के द्वारा चौधरी राजेंद्र सिंह को हरा दिया, जिसके बाद सियासी समीकरण बिगड़ गए। इस दौरान मुलायम सिंह यादव को मुख्यमंत्री पद का दावेदार घोषित किया गया। साथ ही मुख्यमंत्री पद का दावेदार बनने के बाद मुख्यमंत्री का ताज भी मुलायम सिंह यादव के द्वारा पहना गया था। जब बात सदन तक पहुंची तो बेनी प्रसाद वर्मा के द्वारा मुलायम सिंह यादव की मुलाकात चौधरी बिजेंद्र सिंह से कराई थी और बेनी प्रसाद का साफ तौर पर कहना था, मुलायम सिंह यादव जी ये वही लड़का है चौधरी बिजेंद्र सिंह जिसने राजेंद्र चौधरी को मैदान में हराते हुए पटकनी दी थी। यानी कि उन्नीस सौ चौंसठ में चौधरी बिजेंद्र सिंह को जो सफलता हाथ लगी थी उसमें कहीं न कहीं राजनीति के समीकरण बिगाड़ते हुए चौधरी राजेंद्र सिंह को करारी हार मिली थी। ठीक उसी दिन के बाद से सियासत में मुलायम सिंह यादव की सियासत गर्माती नजर आई और मुलायम सिंह यादव ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। यही कारण है मुलायम सिंह यादव के बाद चौधरी बिजेंद्र सिंह का कद भी लगातार बढ़ता हुआ नजर आया। मुलायम सिंह यादव के हाथ सर पर चौधरी बिजेंद्र सिंह के रखा गया, जिसके बाद लगातार चौधरी बिजेंद्र सिंह विधानसभा इगलास से चार बार के विधायक रहे। फिर उसके बाद उनके द्वारा अलीगढ़ लोकसभा से ताल ठोकी गई, जिसमें लोकसभा अलीगढ़ से भी सांसदी का ताज उनके द्वारा पहना गया था। हालांकि चौधरी बिजेंद्र सिंह शीला गौतम के आगे जब चुनाव मैदान में पहले उतरे तो उन्हें हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन चंद दिनों बाद ही जब दोबारा चुनाव में उनके द्वारा आजमाइश की गई तो चौधरी बिजेंद्र सिंह को शीला गौतम के सामने एक बड़ी शानदार जीत मिली थी। कहीं ना कहीं शीला गौतम भी चौधरी बिजेंद्र सिंह के सामने छोटी नजर आई थी, यानी कि उनके सामने करारी हार का सामना शीला गौतम को करना पड़ा था। चौधरी बिजेंद्र सिंह सियासी समीकरण में हमेशा आगे रहते हैं।
अब चौधरी बिजेन्द्र सिंह 2024 के लोकसभा चुनाव में अलीगढ़ से ताल ठोक चुके हैं। ताल ठोकने के बाद उनके द्वारा 2024 के चुनावों में सियासी समीकरण बिगाड़ने की पूरी कोशिश की जा रही है। अलीगढ़ की अगर बात कही जाए तो अलीगढ़ में अब दो बार के सांसद सतीश गौतम मैदान में हैं। साथ ही बसपा के द्वारा जो मुस्लिम प्रत्याशी था उसको हटाने के बाद अब ब्राह्मण चेहरे पर दाब लगाया है, जिसके बाद लगातार अलीगढ़ की सियासत गर्माती हुई नजर आ रही है। मौजूदा चुनावों की अगर बात कही जाए तो फिलहाल के हालातों में चौधरी बिजेन्द्र सिंह का दबदबा लगातार दिखता हुआ नजर आ रहा है। 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले ही चौधरी बिजेन्द्र सिंह के द्वारा वो बातें कही गई हैं जिनमें उनके द्वारा अपने सियासी दांव-पेच का भी जिक्र किया है। चौधरी बिजेन्द्र सिंह का साफ तौर पर कहना है, जिस तरीके से जो आवाज़ उनके द्वारा पहले चुनावों में उठाई गई थी, उन आवाज़ों को मौजूदा सरकार के द्वारा दबाने का काम किया गया है। लगातार मजलूम और दबे कुचले वर्ग को पूरे तरीके से चुनाव से ढकेलने का काम किया जा रहा है। मौजूदा हालातों में मुख्यमंत्री जैसों को सलाखों के पीछे भेजा जा रहा है, जिसको लेकर चौधरी बिजेन्द्र सिंह के द्वारा भाजपा पर जमकर तंज कसे हैं। अब देखना ही होगा 2024 के चुनाव में सफलता किसके हाथ लगेगी। ABPLIVE से खालिक अंसारी, अलीगढ़।